बाई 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 हमने कोई कार इकरम करना हो दोस्तों और साथियों आज यहां पर इकठे होने का मतलब महद इतना है आप सब लोग न्यूज चैनल देखते हैं हमारी बदकिस्मती है पिछले 5-6 महीने से हमारे नेट की सर्विसिस बंद है वरना ये खबर जो है काफी दूर तक पहुंच चुकी होती पहला मसला यहां पर इकठे होने का जामिया मिल्या इस्लामिया और जामिया मिल्या इस्लामिया के साथ-साथ कर रहे हैं हम इदर फूट खोल के बैठे हैं रेस्पेक्ट में ही बैठे हैं ठीक है यह एक मिडिया के सामने यह बात बरी स्पर्श करना चाहता हूं कि नर्सी बिल के ओपर यहां कोई मेड्मेंट बिल के ओपर हमारा इस वकत का प्रोटेस्ट नहीं है हमारा प्रोटेस्ट है यहां पर मीडिया यह बात नोट कर ले जाज एजन्सिया यह बात नोट कर ले administration के sponsor बन्दे यह बत नोट कर लें कि हमारा जो पर रहा है वो हो रहा है जामिय अमिल्यिय अश्लामिय के बच्चों के साथ ज्यादति पर वो हो रहा है एम यूétait मुस्लिम इनeldegree control के बच्रस जो ज्यादत्र हुई है मौरी संग के अंदर बच्चों के ओपर लाठी चार्ज हुआ है जामिया मिलिया इसलामिया की बात करूं तो रीडिंग रूम के अंदर से बच्चों को उठाया गया है शेम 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 बताईए बताईए अड्मिस्टेशन से पुछना चाहूँगा मानिये मोधी जी से पुछना चाहूँगा और हमिशा जी से कि आप दिखाईए हमें आप बताईए हमें आपको कंस्टेशन का कौन सा ऐसा पन्ना है जो आपको इजाज़त देता है इस तरीके से बच्चों को मारने का इस तरीके से बच्चों के ओपर लाठी चार्ज करने का इस तरीके से जालिमाना अंदाज से बच्चों को ट्रीट करने का अरे शर्मनाक बात है हमारे होम मिनिस्टर पर शर्मनाक बात है हमारी शर्म मिनिस्टर को चाहिए और हमारे होम मिनिस्टर को सबसे पहले चाहिए कि वो रिजाइन करे इस अपनी कुर्सी से अरे ये आपकी नाकबली है ये आपकी इनफिशन्सी है जो आपने बच्चों के ओपर लाठी चार्ज का इस्तमाल किया अरे मैं आपसे पूछना चाहूंगा क्या जामिया मिलिया इस्लामिया क्या अलिगर्ड मुस्लिम इनफिश्टी के अंदर आपको एंटी इंडिया के बच्चे मिलते हैं क्या आपको जामिया और एम्यू के अंदर प्रो पाकिस्तानी बच्चे मिलते हैं आपने गाड़िया खुद तोड़ी आपने बच्चों का नुक्सान खुद किया, आपने बच्चों की गारिया खुद तोड़ी, बच्चों के ओपर लाथी चार्ज आपने किया, लाइब्रेरी में गुस के बच्चों को आपने मारा, और इल्जाम लगाते हो, बच्चों के ओपर ये पेट्रॉल बंप फैंक रह अरे बहुत शरमनात की बात, शरम की बात है, यूपी, उतर परदेश के डीजी का बयान है, कि पेट्रोल पंप बच्चों ने मारा, बच्चों ने पत्थराओ किया, अरे मैं पूछता हूँ डीजी साब से, अरे एम्या की लाइब्रेरी के अंदर कौन से पत्थर है, जाम्या से ये मेसेज है, कि हम जो है, आपके इस फैसले से खुश नहीं है, जो आपने बच्चों के ओपर लाठी चार्ज किया, एक कमेटी बिठाई जाए और जान परताल हो, कि बच्चों के ओपर लाठी चार्ज क्यों हुआ है, और रही बास सीटिजनशिप एमेंड़ेट बिल क नहीं तो वह बात का मसला है, वह सुप्रिम कोट का मसला है, वह सप्रिम कोट देखेगी और सरकार देखेगी, सरकार देखेगी. करने करने की बात करने की हैं कि दवाद करते हैं मुषस्वास करते हैं कि टीच्ट विए विश्वास के जो कहता है वह इंडिया यह कर व दो कॉष्टिक्ट कर है और हम लोग हिंदूर यूण विश्वान के लिग लग उच्छ लांगी यह जबते के लूगलग नहीं है अर्व लोग हेख तरियर उर हानोसाथ करतीज है कमें जुह कूप करफ ऊतंब नहीं कि यह कुई विरोज है वो जिनको फिक अधर नहीं है लोग एक जो किसको बोल रहें अन्टी नेशनल बॉल रहें कि अधान जुनियों अधान जुनियों रहां जुनियों पार्ण लेट हागिए प्रूमारा जो आज का परदर्शन था, कल जिस तरीके से स्टूडेंट्स पे लाठी चार्ज हुआ है, उसकी हम शदीद अलफाज में मजम्मत करते हैं, और पुलीस ने जिस तरीके से दिल्ली में खुद गाड़ीयं चलाई, नेहते स्टूडेंट्स पे लाठी चार्ज किया उसकी शदीद अलफाज में मजम्मत करते हैं, और साब शब्दू में एक ही चीज कहते हैं, कि हुम मनिस्टर को नैतित के तोर पे रिजाइन कर देना चाहिए, उन्हें कोई हक नहीं बनता, कि वो इस देश के हुम मनिस्टर बने रहे हैं, स्टूडेंट्स अमेशा एक क्री शब्कार रहे हैं, और फिर जिस तरीके से वीडियो मीडियाज में आई हैं, और मीडियाज में चली हैं, कि पलीस ने खुद गाड़ीं जलाई हैं, यह बहुत शर्मनाक बात है, और एक ही बात हम लोग कहते हैं, कि जम्मू यूनिवस्टी का स्टूडेंट्ट्ट्ट्ट् मेरे साथ यह अंकुष जी हैं, यह लास्कूल से हैं, यह हिंदू कामनेटी से हैं, मेरे साथ अक्षे शर्मा जी हैं, यह ब्रामन कामनेटी से हैं, यह हिंदू कामनेटी से हैं, यह शील कुमार हैं, यह बगत हैं, यह हिंदू कामनेटी से हैं, मैं रकीक खान हूं, मैं मुस युनिवस्टी को हमेशा जम्मू वर्शिस कश्मीर नहीं होने दिया हम लोगों ने कल भी जिस तरीके सारे जहां से अच्छा हिंदू सिता हमारा हिंदी है हम वतन हिंदू सिता हमारा इस तरंगे के कातिल इस देश में आप बेतर जानते हो के वह कान है वह उनकी डिक्टेटर उनकी सरकार यह जान बूज के करवा रही है कि जम्मू युनिवस्टी का महौल खराब हो और जम्मू युनिवस्टी का समझदार स्टूडेंट जम्मू युनिवस्टी का स्कालर कभी भी जम्मू युनिवस्टी का महौल खराब नहीं होने देगा